नमस्कार दोस्तों, employee khabar चैनल के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश में फिर से Shivraj Singh chauhan की सरकार बनने जा रही है और मध्य प्रदेश में लाडली बहनाओं ने इस बार मध्य प्रदेश में बीजेपी सरकार को जिताने में अहम भूमिका निभाई है। इसी को लेकर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj Singh chauhan ने लाडली बहनाओं का आभार व्यक्त किया और आने वाली 10 तारीख को फिर से उन्हें लाडली बहना की किस्त 1250 रुपए देने के निर्देश भी यहां पर दिए हैं। एक वीडियो के माध्यम से उन्होंने इस बारे में जानकारी दी और साथ में यह भी बताया कि लाडली बहनाओं ने जो आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को दिया है उसके स्वरूप और लाडली बहनाओं के लिए जो भारतीय जनता पार्टी की ओर से वादा किया गया है उसे वह जरूर निभाएंगे और क्रमशः 1250 रुपये जो अभी लाडली बहनाओं को हर महीने मिल रहे हैं इसे बढ़ाकर 3000 रुपये तक भी ले जाएंगे। आइए सुनते हैं यहाँ पर मुख्यमंत्री Shivraj Singh chauhan को।
मेरी लाडली बहनाओं, सत सत प्रणाम। आपने जो आशीर्वाद दिया, जो स्नेह दिया, जो प्रेम दिया, वो अद्भुत है। अभूतपूर्व समर्थन आपने दिया है। बहनों, मैं आभारी हूं। बहन भाई के पवित्र रिश्ते एक दूसरे के प्रति कर्तव्य का भान कराते हैं और आपके भाई की सदैव ये कोशिश रहेगी कि आपकी जिंदगी में कोई कठिनाई ना रहे, कोई कांटा ना रहे। महिला सशक्तिकरण के लिए जब तक मेरी सांस चलेगी मैं काम करता रहूंगा। मेरी बहनों, फिर से 10 तारीख आ रही है, लाडली बहना की राशि अब आपके खाते में फिर डाली जाएगी। और जो कहा है कि क्रमशः बढ़ाते बढ़ाते इसको 3000 तक ले जाएंगे, ये संकल्प पूरा करेंगे। आपकी जिंदगी खुशियों से भरी रहे, यही भाई की इच्छा है। धन्यवाद।
तो उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो जानकारी, ये अपडेट पसंद आया होगा और आप भी लाडली बहना का लाभ यहां पर ले रहे हो तो आपको आने वाले 10 तारीख को लाडली बहना के योजना के तहत निर्धारित 1250 रुपए आपके खाते में आपको मिल जाएंगे। ये वीडियो, ये अपडेट अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।